अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सऊदी अरब की अहम और तरीन खबरों के बारे में। वहीं दोस्तों दूसरी अपडेट एयर इंडिया की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी गई है कि अगर अब आप लोग एयर इंडिया फ़्लाइट का टिकट खरीदते हैं, चाहे वो डोमेस्टिक हो या फिर इंटरनेशनल, तो दोस्तों अब आप लोगों को एयर इंडिया में ये सुविधा बिल्कुल फ्री में दी जाएगी। जो कि दोस्तों एयर इंडिया के इस सुविधा से अब आप लोगों को फ्लाइट के लिए एयरपोर्ट पर इंतजार नहीं करना होगा, जो कि दोस्तों उन तमाम यात्रियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। वहीं दोस्तों तीसरी अपडेट भारतीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय की तरफ से डायरेक्ट इंटरनेशनल नॉर्मल फ्लाइटों को अप्रैल में ओपन करने के हवाले से अपडेट जारी किया गया है। वहीं अगर आप भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रेवल करना चाहते हैं या फिर इन सभी खबरों से रूबरू रहना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। और अगर आप Channel पर नए हैं तो प्लीज़ Channel को सब्सक्राइब करके Bell icon को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सऊदी अरब में कोरोना केसेस के हवाले से कि सऊदी अरब में आज कोरोना के कितने न्यू केस रिकॉर्ड किए गए हैं। जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, सऊदी अरब में आज कोरोना के न्यू केस रिकॉर्ड किए गए हैं एक हज़ार पाँच सौ उनहत्तर और रिकवरी हुई है दो हज़ार आठ सौ सैंतालीस की, जिनमें से वफात एक की हुई है। सऊदी अरब में क्रिटिकल यानी कि जो एकदम नाजुक केस है वो नौ सौ बासठ रिकॉर्ड किए गए हैं गुज़िश्ता चौबीस घंटों में। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब में इस समय कोरोना के न्यू केस बहुत कम रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। तो दोस्तों इससे यह उम्मीद की जा रही कि आने वाले कुछ ही दिनों में सऊदी अरब भी बाकी देशों की तरह अपनी यात्रा प्रतिबंध में पूरी तरीके से छूट दे देगा। तो अब बात कर लेते हैं एयर इंडिया के हवाले से जो दूसरी अपडेट है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर यह भी शो हो रहा होगा। इस अपडेट को एयर इंडिया की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी गई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर अब आप एयर इंडिया फ़्लाइट का टिकट खरीदते हैं तो आप एयर इंडिया फ़्लाइट का टिकट लेकर एयर एशिया की फ़्लाइट में ट्रेवल कर सकेंगे और एयर एशिया की फ़्लाइट का टिकट लेकर आप एयर इंडिया की फ़्लाइट में ट्रेवल कर सकेंगे। जो कि दोस्तों उन तमाम यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए ये सुविधा एयर इंडिया की तरफ से बिल्कुल फ्री में दी जा रही है। इससे दोस्तों उन तमाम यात्रा करने वाले यात्रियों को फ़ायदा ये होगा कि अगर आपने जैसे एयर इंडिया फ़्लाइट का टिकट खरीदा है या फिर एयर एशिया का टिकट खरीदा है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपने एयर इंडिया फ़्लाइट का टिकट खरीदा है और एयर इंडिया की फ़्लाइट किसी कारणवश लेट हो गई है या फिर कुछ तकनीकी खराबी की वजह से नहीं आई है और एयर एशिया की फ़्लाइट एयरपोर्ट पर मौजूद है, तो आपको एयरपोर्ट पर एयर इंडिया फ़्लाइट का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। आप एयर एशिया की फ़्लाइट से ट्रेवल कर सकेंगे। आपको एयर एशिया की फ़्लाइट आपको जहां जाना है वहां तक लेकर जाएगी। एयर एशिया और एयर इंडिया दोनों फ़्लाइटों के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हो चुका है, जो कि दोस्तों उन तमाम यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। तो बात कर लेते हैं भारत से डायरेक्ट इंटरनेशनल नॉर्मल फ्लाइटों को ओपन करने के हवाले से जो अपडेट शेयर किया गया है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा।
इस अपडेट को कल यानी 16 फरवरी को शेयर करते हुए जानकारी दी गई कि भारत में अभी कोरोना के केस बहुत हद तक कम हो चुके हैं, जिसको देखते हुए भारत सरकार अपनी इंटरनेशनल सीमाएं यानी कि जो बॉर्डर्स हैं उनको अब खोल रहा है। साथ ही ये भी जानकारी दी गई कि भारत मार्च और अप्रैल में अपनी डायरेक्ट इंटरनेशनल नॉर्मल फ्लाइटों के उड़ानों की संचालन को फिर से शुरू कर सकता है, जिसके लिए नागरिक उड्डयन मंत्रालय देश के इंटरनेशनल नॉर्मल फ्लाइटों को फिर से शुरू करने के बारे में गृह मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री से बातचीत कर रहे हैं। लेकिन आखिरी फैसला लिया जाना अभी बाकी है कि डायरेक्ट इंटरनेशनल नॉर्मल फ्लाइटें मार्च में ओपन होगी या फिर अप्रैल में ओपन होगी। लेकिन दोस्तों, इससे ये उम्मीद की जा रही है कि अब भारत से सऊदी अरब के लिए बहुत जल्द ही नॉर्मल इंटरनेशनल फ्लाइटें ओपन हो जाएंगी।